उत्तर प्रदेश के चुनाव में सवाल सिर्फ यह नहीं है कि मुसलमान क्या सोच रहा है, सवाल सबसे बड़ा ये है कि जहां मुस्लिम उम्मीदवार है गठबंधन का, वहां पर जाट और बाकी जातियां क्या सोच रही हैं। जिस तरह से भाजपा के विरोध में जो माहौल बन रहा है वह वोट तक तब्दील होगा कि नहीं, यह एक अहम सवाल है जिसे टटोलना अलग-अलग जगहों पे बेहद ज़रूरी है। यह जाट बहुल इलाका है, जाट बहुल गांव है, सात हज़ार के करीब यहाँ पर जाट वोट हैं। यहाँ से गठबंधन ने मुस्लिम उम्मीदवार को उतारा है। हम यहाँ से जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ के जो निवासी जो कल वोट देने जा रहे हैं उनके लिए सबसे बड़ा मुद्दा क्या है, क्योंकि एक बड़े पैमाने पे जो परसेप्शन है, जो अवधारणा है, वो बता रही है कि जहाँ पर जाट बहुल गांव है और नॉन जाट या मुस्लिम उम्मीदवार गठबंधन ने उतारा है, उसके पक्ष में जाट बड़े पैमाने पे वोट नहीं दे रहे, वोट का विभाजन हो रहा है। लिहाजा हम पहुंचे हैं दिल्ली से सटे हुए इस गांव में और जानने की कोशिश करेंगे अलग-अलग जातिगत समीकरणों से, समूहों से कि आखिर वे अपना मतदान दस तारीख को कहाँ करेंगे और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह क्या रहेगी।
गृह मंत्री की सभा में बागपत में सात सौ आदमी आए।
क्या बात कर रहे हैं आप?
हाँ, मैं जो कर रहा हूँ वो पूछ लो लोगों से।
कुर्सी खाली रहेगी मैडम?
ये कुर्सी खाली रहेगी, किराए से पैसे दे दे के ले जाते हैं। इनके पास आदमी जाने को तैयार नहीं है। इनका सुपड़ा साफ हो जाएगा, सहारनपुर से लग के आगरे तक इनकी सीट नहीं आएगी जी। कोई किस्मत से इन्हें कोई मिल गई।
क्या शहर, शहर में भी वोट कम होंगे? क्योंकि लोग कह रहे हैं कि शहर
शहर में हमारे लोग हैं ना जी, हमारे लोग शहर में भी तो हैं जी।
यहीं से गए हुए लोग तो शहर।
तो शहर वाले कहाँ इन्हें वोट दे रहे, शहर वाले भी इनसे तंग हैं।
लंबे अरसे तक, लंबे समय तक मुगलों का शासन रहा, हिंदू खतरे में नहीं आया। दो सौ वर्ष तक अंग्रेजों ने शासन किया, हिंदू खतरे में नहीं आया। सत साठ पैंसठ सत्तर साल कांग्रेस ने शासन किया, हिंदू खतरे में नहीं आया। इनके पाँच साल के शासन में जो है हिंदू खतरे में आ गया। ये कहना क्या चाहते हैं, बताना क्या?
क्या लोग समझ जाएंगे?
हाँ जी, समझ के ही तो बैठे जी, समझ के ही इनको वोट नहीं कर रहे बीजेपी को।
बिल्कुल।
इस सरकार को देखते हुए बहुत स्थिति खराब चल रही है आज के टाइम। अभी देखा, अब दिल्ली में धरना चला तेरह महीने तक, तेरह महीने तक दिल्ली में धरना चला। दिल्ली जा जो किसान है, जो जाट है, वो दिल्ली नहीं जा सकता, लाठियों से बरसाया गया उस पर। कोई भर्ती आई, कोई भर्ती नहीं आई। अब हम हमारी उम्र चली गई भर्ती देखते देखते, कोई भर्ती नहीं आई।
हम्म।
कोई अभी एसएससी के चौबीस हज़ार क्लियर नहीं है, एसएससी की भर्ती सन दो हज़ार चौबीस में क्लियर हो गई, और जब अब भर्ती हुई है यह पता नहीं है कब तक क्लियर हो।
क्या आपको लगता है नौजवान इस पे वोट देंगे? क्योंकि नौजवान के बीच में तो हिंदू मुसलमान भी एक बड़ा मुद्दा है ना।
मैडम सब हिंदू मुस्लिम एक ही भाई है, ये बताइए आप। कोई सभी वोट देने का सभी का अधिकार है, कोई वोट किसी की छीनेगा, सारा हम तो राष्ट्रीय लोकदल पे खरे उतरेंगे।
बीजेपी तो ना इबका इन्ना नुकसान कर दिया, कोई भर्ती नहीं आने दी, सब भर्ती नहीं कर दी न रद्दो बदल। इबका इस सभी खिलाफ है गए बीजेपी ते। इनका ऐसा देखा के रहा यू कई योजना ये रह लिया, इनने कुछ नहीं करा, सब मामला बाहर पहुंचा दिया, नोटबंदी करी, वो सब बाहर ले गया डंगे को, यहाँ कुछ सुविधा नहीं थी।
अब मैडम कुछ नहीं, ये मुसलमान और हिंदू मुसलमान जो है ये सब अपने भाई हैं। बाकी जो इन्होंने हम जो गुमराह करे, हम दो कुछ टाइम उस गलत रास्ते पे चले, पर अब नहीं चलेंगे।
जो हमारे भाई पंजाब से आ रहे थे उन्हें तो खालिस्तानी नहीं कह रहे थे वहाँ, हम रहे थे ना वहाँ, तो फिर उनका खालिस्तानी जी हम पश्चिम के चले गए किसान जी, फिर ये बंद हुई खालिस्तानी फिर नहीं कही।
तो किसान आंदोलन से क्या हुआ फायदा?
जो हमारे बाल को के हमारे बड़ों के दिमाग खराब हो गए थे चौदह उन्नीस में, वे तेरह महीने में ठीक हो गए।
नफरत भी बीजेपी नहीं कराई, जाट हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम करा के उन्होंने दंगा करवाया और उसी हिंदू मुस्लिम से हमारी नफरत हुई है। अब ये हमारे मोमडन भाई हमारे साथ रहते हैं तो इनसे हमें कोई वो तो है सब मिलके रह रहे हैं, हमारा परिवार है ये, हम सब एक परिवार है।
सब मिलकर रह रहे हैं, कोई
सुबह सब खेत में काम करते हैं, साथ रहते हैं।
आज जाति धर्म के नाम पे
वोट मांग रहे हैं तो जाति धर्म बता रहे हैं हमें, ऐसा नहीं है, हम जाति धर्म पे विश्वास नहीं करते।
तो क्या आपको लगता है राजनीति बदल जाएगी?
जी, राजनीति क्यों नहीं बदलेगी? अगर हम सब एक होंगे तो राजनीति तो बदलेगी।
ये अब तेरे मेरे कूड़े ठाकर के हमारे गुजर हो जाएंगे? नहीं होगा गुजारा।
क्या काम मिलता है आपको यहाँ?
कुछ भी नहीं मिलता, ये गोबर कूड़े मिला है, कोई काम भी नहीं, कोई
मतलब जैसा आप जैसों का काम।
हाँ, गरीबों का ना पढ़ाई है रही ना कोई कुछ रहा, कोई मतलब ही नहीं, बच्चों का तो बिल्कुल खत्म ही पढ़ाई पढ़ाई सब कर दिए। जब कोई नौकरी नहीं मिलती हम वालों को, जब हमारी नौकरी थी वो भी छीन ली।
आपने कहा पेंशन रोक दी, क्या पेंशन रोक दी?
जो पेंशन दे रहे थे वो पेंशन भी खा गए, पेंशन भी रोक दी।
खा गए मतलब?
दे ही नहीं रहे, बैठते पेंशन तोड़ी उन्होंने।
दे नहीं रहे।
जो बुजुर्गों को पेंशन मिलती थी।
लेकिन आप लोगों को, बुजुर्गों को अयोध्या ले जा रहे हैं, काशी ले जा रहे हैं।
काशी में क्या हमारा क्या अयोध्या जी में?
क्या वहाँ तो बढ़ने भी नहीं देंगे, वो बढ़ने नहीं देते।
राम मंदिर, राम मंदिर बना, हम वहाँ पूजा करने के लिए जाएंगे। धारा तीन सौ सत्तर तोड़ी, हम वहाँ मकान खरीदने जाएंगे।
उत्तर प्रदेश की धरती में सबसे बड़ा सवाल ये है कि मुस्लिम मतदाता किधर जाएगा, किस पार्टी का दामन थामेगा? क्या Yogi adityanath का जो पिछला पाँच साल रहा है उसने उसे इस तरह परेशान किया है कि वो समाजवादी पार्टी और रालोद का जो गठबंधन है उसके पक्ष में जाएगा, या बसपा के पास जाएगा, या ओवैसी के पास जाएगा? इसके इतर एक बहुत बड़ा सवाल और भी है कि क्या धर्मनिरपेक्षता को, भारतीय लोकतंत्र को या भारतीय संविधान को बचाने का काम सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम मतदाताओं पर पॉलिटिकल पार्टीज ने छोड़ दिया है।
जैसे Yogi adityanath और अखिलेश की अगर आप बात, इन लोगों की अगर आप बात करें तो इश्यूज जो यहाँ पे उन्होंने जो बात करे हैं वो यही रहे हैं कि भाई कौन जिन्ना का सपोर्टर है, है ना, कौन आ, कौन देश को बांट रहे हैं, एक कम्युनिटी विशेष को टारगेट करा जा रहा है। कहीं ना कहीं पहले एक लव जिहाद का, फिर यहाँ पे कन्वर्जन पे भी बहुत सारी इश्यूज उठे थे। तो मुझे ये लगता है कि कोई इलेक्शन में सिर्फ कहीं ना कहीं सिर्फ ध्रुवीकरण की जो राजनीति है वो चलेगी, चल रही है इनफैक्ट। और जो गरीब लोग हैं वो और भी ज़्यादा जो गरीब हो रहे हैं, जो महंगाई है जिसके बारे में पता नहीं कोई बात ही नहीं करना चाह रहा, कोई जर्नलिज्म में कोई बात नहीं करना चाह रहा, एक अजीब सा साइलेंस है, मुझे ये लगता है।
मुस्लिम वोटों का तो ध्रुवीकरण हमेशा होता चला आया है। सेकुलरिज्म के नाम पे हमेशा मुसलमानों को बरगलाया जाता रहा अब तक, और कोई भी मुझे नहीं लगता कि कोई भी पार्टी अब सेकुलर रही है। तो कांग्रेस को भी मुसलमान ने हमेशा वोटिंग की है, बसपा को वोट करता चला आया सेकुलर के नाम पे, समाजवादी से अब पिछले पंद्रह सालों से समाजवादी को वोट कर रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें एक जगह वोट जा पाएगा।
मतलब वोट बटेगा।
वोट बटेगा, वोट बटेगा। जैसे अलीगढ़ से बात हो रही है तो अलीगढ़ में हमारे विवेक बंसल जी भी हैं, मुस्लिम का वोट उनको भी जाएगा, सपा को भी जाएगा, तो वोट तो बटेगा।
यूपी क्षेत्र के अंदर सबसे ज़्यादा भुखमरी है, सबसे ज़्यादा पॉवर्टी है। मैं कह रहा हूँ सबसे पहले अगर हिंदू राष्ट्र लाने से अगर भुखमरी दूर हो सकती है तो यूपी में ले आओ। आधे से ज़्यादा मेरे ख्याल से मुस्लिम सपोर्ट कर देंगे अगर भुखमरी ख़त्म हो जाएगी। मेरे बच्चे अगर एजुकेटेड होंगे तो मैं खुद सपोर्ट करूँगा हिंदू राष्ट्र ले आओ। अगर मेरी फैमिली में घर होगा, मकान होगा, छत होगी, अगर जो मेरी बेसिक रिक्वायरमेंट है, जो हम लोग सोशल वर्कर ज़्यादातर देखते हैं कि क्या है आजकल की रिक्वायरमेंट, ये है अगर हिंदू राष्ट्र से आ रही है तो अच्छी बात है। तुम कौन सा मना कर रहे हैं हम लोग के मत लाओ, ले आओ।
ये जो क्राइसिस है कि एक तरफ जेनोसाइड की आतंक चेतावनी बाहर से आ रही है, दूसरी इस तरफ तमाम इस तरह की संसद हो रही हैं जहाँ पर जेनोसाइड के कॉल्स हो रहे हैं। सो आप नौजवान हैं, आप कैसे इस चैलेंज को देखते हैं और इसने कितना मुस्लिम यूथ को प्रभावित किया है, उसकी सोच को प्रभावित किया है?
मैं काफ़ी ज़्यादा यंगस्टर जो स्टूडेंट्स हैं वगैरह उनसे मैं मुलाकात करता हूँ, तो मुझे ये लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो एक आइडिया है कि एक हिंदू राष्ट्र या फिर कोई ऐसी कंट्री जहाँ पर सिर्फ एक धर्म के लोगों को जगह मिलेगी, तो मैंने इसको लोगों की मेंटल हेल्थ को ख़राब करते हुए देखा है बहुत क्लोजली, है ना। ऐसा नहीं है कि ये एक बस सिर्फ पॉलिटिकल आइडिया है और ये हम लोगों को रोज़मर्रा से अफेक्ट नहीं करता, ये करता है, है ना। और आ, मैंने ऐसा भी देखा है कि बड़े बूढ़े जो उनको ये लगता है कि हाँ आ, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा एंग्जाइटीज़ है, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा घबराहट है लोगों में। आप आप ख़ासतौर पर मिडिल क्लास मुसलमान मुसलमान कहीं पर भी हो, उसमें ये वाली वाली बात है कि क्या होगा आने वाले वक्त में, क्या होगा।
जितना भी पूरे पाँच साल हमने भोगा, हमने ये देखा कि राजनीतिक पार्टियों को सबको सांप सूंघे हुए था, चाहे सपा हो, कांग्रेस हो, बसपा हो या ओवैसी साहब की पार्टी हो। ओवैसी साहब सोशल मीडिया पे तो खूब दिख रहे थे और उन्होंने पार्लियामेंट में भी सीएए का बिल फाड़ा, लेकिन लोकल संगठन उनका कहाँ था?
यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि हम आखिर वोट दें तो किसको दें। हमारी नज़र में तो कोई एक भी ऐसा संगठन नहीं है जो वोट पाने का हकदार हो।
यानी यानी मुस्लिम वोट बटेंगे और भाजपा को फायदा होगा?
देखिए, भाजपा को तो मुस्लिम वोट पहले भी मिला था तीन परसेंट, इस बार पाँच से छः परसेंट मिलने की उम्मीद है। भाजपा को हम सिरे से नकारते हैं, वो एक अलग बात है, वो उसकी पॉलिसी के एतबार से है। लेकिन ये कि आज जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं वो भाजपा से कोई कम नहीं है। और सबसे बढ़ चढ़ के आ, हमारे जो भैया अखिलेश जी हैं, उनमें तो कोई राजनीतिक समझ बूझ या राजनीतिक समझ ही नहीं है उनके अंदर तो।
कि आप जब देखेंगे उठा के तो पिछले सत्तर सालों में मुसलमानों की या दलितों की जो हालत हुई है उसकी वजह यह है कि हमने अपनी लीडरशिप इम्प्रूव नहीं की। हम दूसरों की लीडरशिप में रहे, चाहे वो कांग्रेस हो या सपा हो या मुलायम सिंह हो, मुल्ला मुलायम सिंह, उन्हें हमने अपना लीडर बना दिया। अब लीडर लीडरशिप जब नहीं हुई है तो आज हमें बिल्कुल पिछले नीच, सबसे नीचे के तबके पर अगर कोई खड़ा है तो वो मुसलमान है। तो आज शोषित और वंचित जो है वो मुसलमान है, तो इसलिए लगता है कि ओवैसी साहब मुसलमानों की आवाज़ उठा रहे हैं, जबकि वो शोषित और
वोट वोट कटने से फायदा भाजपा को होता है या ध्रुवीकरण जो होता है उससे भाजपा को फायदा होता है नहीं होता है? क्योंकि खुद पार्लियामेंट में भी गृह मंत्री इशारा कर चुके हैं इस बारे में।
देखिए, ध्रुवीकरण जो है वो दूसरी पार्टियां भी कर रही हैं और जो टिकट दे रहे हैं मुसलमानों को वो दूसरी पार्टी दे रही है। अब ओवैसी साहब अपनी पार्टी तो क्या तो कैंडिडेट को टिकट देते हैं। अब यह मान लीजिए सपा है, बसपा है, कांग्रेस है, तो वो भी मुसलमानों को टिकट दे रही हैं। तो इसमें ओवैसी साहब का दोष थोड़ी है, तो उनका दोष है, उन्हें चाहिए कि वो ना दें।
हर समय हर चुनाव में मुसलमान जो मतदाता है, मुस्लिम वोटर है, उसके ऊपर सेकुलरिज्म को बचाने का बोझ रहता है। इन चुनावों में कितना है, क्योंकि टक्कर योगी जी के से है सीधे सीधे।
देखिए, हमने अपने आप की अपनी जिम्मेदारी मुसलमान की हैसियत से कि मज़लूमों की हिमायत करो, जहाँ पर भी जुल्म हो रहा है उसके ख़िलाफ़ खड़े हो जाओ। इसलिए जब सेकुलरिज्म को बचाने का वक्त आएगा हिंदुस्तान में या हिंदुस्तान को बचाने का वक्त आएगा तो हम कुर्बानियाँ देते हैं। हमसे उम्मीद रखी जाती है कि हम सेकुलर को सेकुलरिज्म को बचाएंगे। वो जिम्मेदारी हमारी नहीं है, सबकी है। लेकिन जब जब हिंदुत्व होगा या हिंदू राष्ट्र उठाने की बात होगी, हम सेकुलरिज्म को बचाने के लिए आगे आएंगे और भारतीय को बचाने के लिए आगे।
एक सीधा सा सवाल, मुस्लिम वोट बटता है और हमेशा भाजपा को फायदा होता है, भाजपा को भी ये पता है और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को भी ये पता है।
देखिए, बात तो यह है ना कि मुस्लिम वोट बढ़-, बढ़ता है, मुसलमानों की मजबूरी यह है या नैतिक अधिकारों का इस्तेमाल करते हैं कि वोट देना चाहिए। एक सबसे बड़ी बात देख लीजिए कि वो मुसलमान सोचता है कि लोकतंत्र को बचाने के लिए वोट देना ज़रूरी है।
मुस्लिम कोई पार्टी नहीं है सामने, आज है, कल नहीं थी, कल नहीं थी, सन पिछहत्तर साल से कोई मुस्लिम पार्टी नहीं थी, उसके बावजूद भी वोट देने की जिम्मेदारी से मुसलमान पीछे नहीं हटा और सेकुलर के नाम पर वोट देता चला गया। कभी जनसंघ के खिलाफ कांग्रेस को देता चला गया, कभी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ समाजवादी पार्टी को, बहुजन समाज पार्टी को देता रहा, क्योंकि वो मानता है कि सेकुलर बचाना, इस हिंदुस्तान के सेकुलरिज्म की रक्षा करना जो संविधान का मूल मंत्र है, उसकी रक्षा करना हमारा दायित्व है।
वोट बढ़ता है तो भाजपा को फायदा होता है कि नहीं?
अब ये फ़ायदा किसी को भी हो, ये फ़ायदा किसी को भी हो, हम अपनी जिम्मेदारियों से पीछे नहीं हट सकते।
अभी आपने एक सवाल पूछा कि ध्रुवीकरण, आज राम गोपाल जी का बयान है मंदिर को लेकर के हम राम मंदिर हम बनवाएंगे और भव्य बनाएंगे और बीजेपी से अच्छा बनाएंगे, तो ध्रुवीकरण तो Akhilesh yadav जी कर रहे हैं। राम गोपाल के बयान से मुझे बहुत तकलीफ हुई। हम नवासी से लेके नब्बे से लेके अब तक मंदिर के खिलाफ लड़ते रहे, आज वही बात समाजवादी कर रही है, तो मुझे तकलीफ हुई और मुझ जैसे जाने कितने लोगों को तकलीफ हुई होगी। न जाने क्यों Akhilesh yadav जो है जानबूझकर ध्रुवीकरण करने की कोशिश कर रहे हैं और इल्ज़ाम दूसरों पर लगा रहे हैं।
इस बार भी इलेक्शन का माहौल कुछ ऐसे ही नज़र आ रहा है कि मुस्लिम मेजॉरिटी जो है वो समाजवादी के फेवर में जाएगी, क्योंकि बीजेपी का इतना खौफ उस पर सारी है, बीजेपी का इतना डर उसके दिल में समा गया है कि वो कुछ और महंगाई का मुद्दा, भ्रष्टाचार का मुद्दा, किसी और चीज़ का मुद्दा वो सोचने को तैयार ही नहीं है। वो
यहाँ पर बसपा का भी दबदबा रहा है, ओवैसी भी यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं और अक्सर ये हमने देखा है कि जहाँ पर मुस्लिम बहुल इलाके होते हैं वहाँ पर वोट डिवाइड होता है।
देखिए, जहाँ ओवैसी का ताल्लुक़ है, ओवैसी साहब की पार्टी अच्छा कर रही है, मुस्लिम के दिमाग पे एक असर छोड़ती है, छाप छोड़ती है, सुनने भी जाते हैं ओवैसी जी को, ख़यालात अच्छे हैं उनके। जो पढ़ा लिखा मुस्लिम तबका है वो उनको पसंद भी करता है, जो यंग जनरेशन है उसमें भी एक अच्छी मेजॉरिटी ओवैसी को पसंद करती है। लेकिन जहां कुल मिलाकर के एंटी बीजेपी वोट करने की बात आ जाती है, माहौल बनता है, वहाँ पर वोट होना मुश्किल है। जो गैदरिंग इकट्ठी होती है उनको सुनने के लिए या उनसे हम ख्याल है, वो उनको वोट नहीं करना चाहेगी, मेरी अपनी ये समझ है।
और बहुजन समाज पार्टी बसपा?
बहुजन समाज पार्टी में एक यहाँ पे अच्छा खासा इस रीजन में उसका एक वो रहा, असर रहा, लेकिन क्योंकि मायावती जी के पिछले सी ए के मौके पर, एन आर सी के मौके पर उस पर ख़ामोश रहना मायावती जी का, ना सड़क पे निकल के आई, ना कोई बयान दिया, तो वो सब चीज़ें इकट्ठी होती चली गई प्रो बीजेपी मायावती के ख्यालात को इकट्ठा करती गई मुस्लिम के दिमाग में। और इस वक्त भी मुसलमान तबका ये मान के चलता है कि मायावती के फेवर में अगर वोट जाएगा या मायावती की सीटें जीत के जाएंगी तो वो आफ्टर इलेक्शन बीजेपी को सपोर्ट करेंगी, जिसकी वजह से मुसलमान उनसे जुड़ नहीं पा रहा है।
क्या बुनियादी मुद्दों पे ये तमाम ताकतें जो सामने आ रही हैं, ये उत्तर प्रदेश को और देश को नई दिशा दिखाएंगी? यह शायद आज सबसे बड़ा सवाल है।